कई बार हिंदी फ़िल्मों के गानों में घने मुलायम और रेशमी बालों का ज़िक्र सुना होगा। बाल ऐसी चीज़ है जो न सिर्फ़ महिलाओं के बल्कि पुरुषों के लिए भी सुंदरता के लिए ज़रूरी होता है, क्योंकि किसी भी लापरवाही से बाल झड़ने का कारण बन सकता है। आज हम ऐसे ही अलग विषय पर बात करेंगे। नमस्ते, मैं वैशाली, moreabouthealth में आपका स्वागत है। आज हम बाल बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं ये देखेंगे। बालों का ख्याल कैसे रखना है, मुलायम घने रेशमी बाल कैसे बनाने हैं, ये सब देखेंगे। तो नारियल, नारियल आपने देखा ही है, उसके बहुत सारे बेनिफिट आपको पता ही है। नारियल का तेल भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़रूरी होता है, वैसा ही नारियल का दूध भी फ़ायदेमंद रहता है। नारियल का दूध आपको पता ही है ना, वो क्या बेनिफिट देता है, उसकी जानकारी आज मैं थोड़ा फार देने वाली हूँ। तो अगर आपके लंबे और घने आपको चाहिए बाल तो नारियल का दूध बालों पर लगाना चाहिए। इससे क्या होगा, बाल आपके घने और मुलायम बनेंगे और उसकी लंबाई तेज़ी से बढ़ जाएगी। इस्तेमाल करना ज़रूरी है बालों के लिए। तो नारियल, नारियल आपके खूबसूरती के लिए चार चाँद लगा सकता है। नारियल का दूध, नारियल का दूध अगर आप, आपके बाल झड़ रहे हैं, लंबे हो नहीं रहे हैं, तो इस्तेमाल करना है नारियल का दूध। उस, उससे क्या होगा, बालों पर किसी जड़ी बूटी तरह की तरह वो काम करता है नारियल का दूध। नारियल में जो मौजूद ऑयल होता है जो मॉइस्चराइजिंग गुणों से भरपूर होता है, जो हमारे बालों को मुलायम बनाने के लिए काम करता है। नारियल का दूध लगाने से जो हमारे बाल दो मुंह वाले बाल होते हैं ना, उसकी समस्या भी खत्म हो जाती है। नारियल हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा माना गया है। तो आप नारियल के दूध से बालों का मसाज करेंगे, फिर उससे बाल धोएंगे तो इस्तेमाल करना है आपको, तो बाल आपके घने और मुलायम होंगे। इसे, इसमें क्या है, भरपूर विटामिन है, प्रोटीन है, जिंक और आयरन पाया गया है, जो आपके बालों को लंबा बनाता है और स्कैल्प की, स्कैल्प को हमारा हेल्दी बनाने में मदद करता है। मार्केट में मिलने वाले जो कई तरह के शैम्पू और साबुन है ना, उसमें भी नारियल का दूध का इस्तेमाल करते हैं। आप अगर चाहो तो नारियल के दूध का डायरेक्ट बालों पर लगा सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं और आधा घंटे के बाद आपको बाल धोना है। नारियल का दूध में प्रोटीन और वसा से भरपूर होता है, जो आपके बालों पर अच्छा तरह का पोषण देता है। आपकी बालों की सेहत और उम्र भी दोनों बढ़ जाती है नारियल के दूध से। तो नारियल का दूध बालों का ख्याल रखने के लिए अच्छा अच्छा चीज़ों में से एक माना गया है। इसे आप बालों को क्या कर सकते हैं, मसाज कर सकते हैं नारियल के दूध से और बालों को धो भी सकते हैं। नारियल के दूध से हमारे स्कैल्प में क्या होता है, ब्लड सर्कुलेशन बेहतर बन जाता है। इतना ही नहीं, सिर में खुजली हो, डैंड्रफ की तकलीफ भी कम हो जाती है। उसके साथ ही साथ बाल भी हमारे मजबूत बन जाते हैं। अब हम देखेंगे नारियल के दूध में क्या हो जाता है, दूध से क्या हो जाता है, तो बेजान बालों को रिपेयर करता है, बालों को हाइड्रेट बनाता है, पोषण देता है, स्कैल्प पर कंडीशनर की तरह काम करता है। तो नारियल के दूध में क्या है, लॉरिक एसिड है। उम्र से पहले सफ़ेद होने वाले बालों से वो बचाता है। तो संजीवनी की तरह काम करता है नारियल का दूध। बाल झड़ने की समस्या भी कम करता है। कई बार क्या होता है, बाल झड़ने का समस्या विटामिन बी की कमी की हो, होने से होता है। उस तो क्या करना है आपको, नारियल का दूध इस्तेमाल करना है। उसमें नारियल के दूध में विटामिन बी पाया गया है, इसीलिए वो बाल अच्छा बनाता है। तो आज से हम क्या करेंगे, बालों पर नारियल का दूध का मसाज करेंगे, वो भी थोड़े मिनट तक, और बाद में 20 मिनट के बाद धो बाल धो ले लेना है और उसके बाद आपका रिज़ल्ट आप देखना है। तो ये सब आपको टिप ज़रूर ध्यान रखना है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगे मुझे कमेंट करके बताना और वीडियो को शेयर करना और सब्सक्राइब बढ़ाना। धन्यवाद।